नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं आदर्श कुमार आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों, हूबहू पेपर अपन पढ़ने वाले हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया 30 मार्च तक अपन लगातार हूबहू पेपर पढ़ने वाले हैं। वैसे अगर आप सभी का सहयोग रहा तो आगे भी कंटिन्यू रखेंगे इस हूबहू पेपर की सीरीज को। वनरक्षक, वनपाल, कांस्टेबल, पीटीटी सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्लास रहेगी। इसमें सभी का मिश्रण रहने वाला है, जैसे कि सामान्य विज्ञान, सामान्य ज्ञान इंडिया और सामान्य ज्ञान राजस्थान। ठीक है, 50 में से आपके लिए आज चैलेंज करता हूं कि 40 क्वेश्चन कर लीजिए आप, आप बेहतर स्थिति में होने वाले हैं, है ना। अगर आपके कम हो रहे हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि आज के क्वेश्चन थोड़े से हार्ड लेवल के जरूर होने वाले हैं। ठीक है, तो बस एंड तक जुड़े रहें। और ये जो पार्ट संख्या रहने वाली ना, ये अपनी पार्ट 2 रहेगी। ठीक है, इससे पहले पार्ट फर्स्ट अपने कल पढ़ा है, आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देख लेना। और ये पार्ट अपनी 2 रहेगी। एंड तक जुड़े रहिए, बस यही आप सभी से गुजारिश करूंगा। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, आप लोगों से पूछा जा रहा है, शुष्क सागवान वन राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक पाए जाते हैं? दक्षिणी भाग में, पश्चिमी भाग में, या फिर पूर्वी भाग में, या फिर उत्तरी भाग में। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा दक्षिणी भाग में। कौन से भाग में हो जाएगा दोस्तों? दक्षिणी भाग में हो जाएगा। ए ऑप्शन बिल्कुल आसान है। दक्षिण भाग में का मतलब हो जाएगा अपने डूंगरपुर और बांसवाड़ा। डूंगरपुर वे वे बांसवाड़ा में सर पाए जाते हैं सर्वाधिक। ये कौन सी बात करें हम? शुष्क सागवान की बात करें। ये कौन से वर्षा वाले स्थान में पाए जाते हैं? जैसे 75 सेमी से लेकर 110 सेमी वार्षिक वर्षा जहां पर होती है वहां पे ये वन पाए जाते हैं। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था आपका। अगला क्वेश्चन है, भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई जो है ना वो कितनी है? ये आप लोगों से क्वेश्चन किया जा रहा है। भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई जो है ना वो प्यारे साथियों कितनी है? देखिए भारत की उत्तर से दक्षिण, देखिए भारत जैसे कि मैं आपके लिए भारत, ठीक है, ये ऐसा ही मैंने पेन से बनाया है। तो देखो उत्तर से दक्षिण, जैसे उत्तर से दक्षिण आपसे पूछा जा रहा है तो ये जो है ना ये 32 और 14 किलोमीटर है लंबाई। ठीक है, अगर पूर्व से पश्चिम पूछे आपसे उनतीस और 33 कर लियो आप लोग, कितनी? उनतीस और 33 कर लियो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखेंगे। ए तो ये तो हो जाएगा उत्तर से दक्षिण और ये हो जाएगा पूर्व से पश्चिम, मतलब उत्तर से दक्षिण जो है ना वो ज़्यादा है और राजस्थान की पूर्व से पश्चिम ज़्यादा है, उत्तर से दक्षिण कम है। ठीक है, राजस्थान की तीसरी बड़ी पर्वत चोटी जो है ना वो कौन सी है ये आप लोगों को बताना है। देखिए गुरु शिखर सबसे बड़ी है 1722 है। दिलवाड़ा की बात करें ये 1442 है, कितनी है? 1442 है। और जरगा की बात करें 1431 है और अचलगढ़ की बात करें 1380 है, है ना। तो यहाँ पे आप अनुमान लगाओ कि कौन सी दो नंबर पे, एक नंबर पे ये हो जाएगी, दो नंबर पे ये हो जाएगी, तीन पे ये हो जाएगी और चार पे ये हो जाएगी। ऐसा ही है ना। राज्य की तीसरी बड़ी पर्वत चोटी, दिलवाड़ा 1442 से। तीसरी बड़ी छोटी हो जाएगी अपनी जरगा हो जाएगी, है ना, यही होगा ना? बिल्कुल सर यही होगा। तो चलिए यहाँ पे ये चीज़ आप लोगों के लिए क्लियर हो जाएगी। एक सेकेंड, एक इसमें नाम नहीं है पर्वत चोटी का, मैं आपके लिए लिखता हूँ वापस से। देखिए देखिए गुरु शिखर जो है ना ये तो सबसे बड़ी है, ये आप सभी को पता है। गुरु शिखर, गुरु शिखर 1722 है। गुरु शिखर के बाद में नंबर आता है शहर का दोस्तों, किसका नंबर आता है? शहर का, और शहर इसमें नहीं है इसलिए मैं कंफ्यूज हो गया। तो शहर का नंबर आता है तो पंद्रह सौ सत्तानवे किलोमीटर जो कि शहर छोटी है, ठीक है। अब नंबर आता है अपनी दिलवाड़ा चोटी का। दिलवाड़ा चोटी जो है ना चौदह सौ और बयालीस है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद में नंबर आता है जरगा का जो कि चौदह सौ इकतीस है। मैं शहर का बताना आपको भूल ही गया क्योंकि इसमें नाम था नहीं इसीलिए, ठीक है। और उसके बाद अचलगढ़ का नंबर आता है जो कि तेरह सौ अस्सी है। समझ गए होंगे ये। अब इसका स्क्रीनशॉट लो चाहे कुछ भी, ठीक है, याद रखना आप लोग। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है, सन्यासियों के सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? सन्यासियों का सुल्तान आ, ये किस ना किसको जाना जाता है ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर करिएगा और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा आ, हमीदुद्दीन नागौरी, हमीमुद्दीन नागौरी हो जाएगा राइट आंसर आपका ए ऑप्शन। देखो तारकीन का उर्स भी भरता है, तारकिन का उर्स भी भरता है, इल्तुतमिश ने ये बनाया था, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नागौर में है इनका ये तारकिन का उर्स भरता है, ठीक है। नंबर पाँच क्वेश्चन है, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह को मिलाकर भारत की कुल तटीय रेखा की लंबाई कितनी है? ये आप लोगों से क्वेश्चन किया जा रहा है। भारत की कुल तटीय सीमा की लंबाई अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को मिलाकर मतलब कि सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर हो जाएगी आपकी ये, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। और दोस्तों भारत की जो थल सीमा की कुल लंबाई है वो कुल कितनी है? कंप्लीट भारत की थल सीमा की लंबाई जो है ना वो जैसे कि ऑल राउंड वो जो है ना वो अपनी है पंद्रह हज़ार दो सौ वर्ग, सॉरी वर्ग क्या किलोमीटर में है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपका। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में टेथिस सागर का अवशेष है, इनमें से कौन सा अवशेष जो है ना टेथिस सागर का अवशेष माना जाता है? तो उत्तर पश्चिमी मरु प्रदेश माना जाता है। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी, अच्छा अच्छा रुकिए, ए ऑप्शन क्या इसमें तो दोनों ही है, है ना। टेथिस सागर के अवशेष उत्तर पश्चिमी मरु प्रदेश भी है और पूर्वी मैदानी भाग भी है, तो राइट आंसर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा लॉक। कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। हम कई बार ए सिर्फ उत्तर पश्चिमी मरु प्रदेश ही पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान किस स्थान पर है? भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जो है ना ये कौन से स्थान पर है? सर ये उत्तराखंड में है और उत्तराखंड के भी कहाँ पर है? देहरादून में है सर। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छह में करी गई थी, बिल्कुल राइट है, बी ऑप्शन आपका सही है।
चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है, सर्वाधिक वन संपदा वाला जिला। देखिए ये सुपर फास्ट करना पड़ेगा क्योंकि इस हिसाब से अपना ये टेस्ट काफ़ी टाइम लग जाएगा ना। वो सर्वाधिक वन संपदा वाला जो राज्य है ना वो कौन सा है, ये आप लोगों से क्वेश्चन किया, सॉरी जिला पूछा है आपसे। तो उदयपुर को आप सभी लोग लॉक करेंगे। उदयपुर के बाद बारह का नंबर आता है। सबसे कम जो वन क्षेत्र है ना वो चूरू का है, ठीक है। आ, जैसे ये तो सत्ताईस और चौंसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, कौन सा, उदयपुर वाला, ठीक है। और वहीं चूरू की बात करें ये मात्र नवासी वर्ग किलोमीटर में ही है, ठीक है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आता है, पातल और पीतल के लेखक कन्हैयालाल सेठिया की जन्मस्थली जो है ना वो आप लोगों से क्वेश्चन किया जा रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, लेखक कन्हैयालाल सेठिया की जन्मस्थली पूछा है ना, तो इनका जन्मस्थली इनकी है सुजानगढ़। सुजानगढ़ कहाँ पे है सर? सुजानगढ़ चूरू जिले में है, ध्यान रखिएगा। और इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। और इनका निधन हुआ था दो हज़ार आठ में, हाल ही में ही, मतलब हाल ही नहीं कह सकते बट चौदह वर्ष तो कह ही सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ जाता है, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला जो है ना इनमें से कौन सी है? भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला इनमें से कौन सी है? ये क्वेश्चन मैं आपके लिए दे रहा हूं दोस्तों, जल्दी से जवाब देना है, दे रहा हूं आपके लिए, है ना। उम्मीद करूंगा आप सभी जवाब देंगे क्योंकि ये अपन ने आ, शायद पिछले सप्ताह में ही आ, सप्ताह में ही पढ़ा था ये, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर जवाब दीजिएगा। जल्दी से जवाब देना है आपको, ठीक है। शेखावाटी क्षेत्र में किस प्रकार के बालू का स्तूपों का बाहुल्य है? जल्दी बताइए, शेखावाटी क्षेत्र में किस प्रकार के बालू का स्तूपों का बाहुल्य है? बरखान, पैराबोलिक, पवनानुवर्ती या अनुप्रस्थ? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बरखान। क्या हो जाएगा? बरखान को लॉक करेंगे। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, इसको आप अर्धचंद्राकार भी कह सकते हैं, अर्धचंद्राकार स्तूप भी कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी वैसे कहाँ पे ये शेखावाटी में पाई जाती हैं, लेकिन इसके अलावा भी जैसे जैसलमेर में है, बाड़मेर में है, जोधपुर में है, इनमें भी ये पाए जाते हैं, मतलब बालू का स्तूप। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि भाई पुलिकट झील किस राज्य में स्थित है, ये आप लोगों को बताना है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, है दोनों या इनमें से उड़ीसा में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अ व ब। सर अब कैसे, देखिए तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दोनों में विस्तृत है ये वाली झील पुलिकट झील, ठीक है। वैसे कैसी झील है ये? खारे पानी की झील है, ध्यान रखना, कैसी है? खारे पानी की झील है। और श्री हरिकोटा जो द्वीप समूह है ना वो भी तो यहीं पर है ना। सतीश धवन उपग्रह जो प्रक्षेपण केंद्र, प्रक्षेपण जो हुआ था ना वो इसी केंद्र से हुआ था, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है आप ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा देश के किस राज्य में स्थित है? हाँ, सतीश धवन केंद्र यहीं पर है जहाँ से प्रक्षेपण किए जाते हैं।
ठीक है। चलिए, जोजिला दर्रा देश के कौन से राज्य में स्थित है, ये आप लोगों से क्वेश्चन किया जा रहा है। राइट आंसर आप सभी का जम्मू कश्मीर हो जाएगा। आ, आ, राज्य या क्या यूटी कर लो यहाँ पे, ठीक है। तो राइट आंसर आप सभी का ए ऑप्शन हो जाएगा। जोजिला दर्रा जो है ये सोनमर्ग के समीप है, ठीक है। कहाँ पे है? सोनमर्ग के समीप है। और अगर देखा जाए तो मतलब ये जो है ना दर्रा, ये लद्दाख और कश्मीर को जोड़ता है, दोनों को जोड़ता है, ठीक है, लद्दाख और कश्मीर को। अगला क्वेश्चन है, पशुपति संप्रदाय का संस्थापक कौन था या थे, ये आपसे क्वेश्चन किया जा रहा है। पशुपति संप्रदाय के संस्थापक की बात करी जाए तो यहाँ पे लकुलिश हो जाएगा आपका राइट आंसर ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, अधातु है, इनमें से अधातु कौन सी है? इतना सा क्वेश्चन ही है क्या सर? हाँ जी, इतना सा ही। अब आप जवाब दीजिएगा, है ना, जल्दी जवाब दीजिएगा सर। अधातु देखिए, अधातु जो है ना ये है गंधक। गंधक क्या है? अधातु है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और जल्दी से जवाब बनेगा। पवन ऊर्जा तकनीक केंद्र किस स्थान पर स्थित है? पवन ऊर्जा तकनीक केंद्र जो है ना कौन से स्थान पर स्थित है? देखिए हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर, कोची। बोले सर चेन्नई में है। चेन्नई कहाँ पे है सर? तमिलनाडु में है, ठीक है। और राइट आंसर आप सभी तमिल यहाँ पे आएगा और नाडु है ना। और इसकी स्थापना की बात करें 1999 के आसपास में इसकी स्थापना करी गई थी। अगला क्वेश्चन देखो, दांता तले उंगली द दबे बाणी बन अबोल नयननी चापे निरखता पटुओं वाली पोल। ये कथन किसके लिए कहा गया? उक्त कथन किसके लिए कहा गया? सिवाना, जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर। कितना आसान सा क्वेश्चन है। यहाँ पे आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं, पटुओं वाली पोल मतलब कि पटुओं की हवेली के बारे में कुछ न कुछ कहा जा रहा है, है ना। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा डी ऑप्शन। और आ, मतलब अगर देखा जाए ना जैसलमेर में ये पटुओं की हवेली है, पटों की हवेली, पटों की हवेली आप उसको गुमान सिंह की हवेली भी कह सकते हैं, क्योंकि गुमान सिंह ने इसका निर्माण, गुमान चंद पटवा ने इसका निर्माण करवाया था। 5 मंजिला है ये, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, चंदू जी का गढ़ा और बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है और क्यों विख्यात है, ये आप लोगों को बताना है। चंदू जी का गढ़ा और बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है? बोले सर तीर कमान बनाने के लिए या निर्माण के लिए प्रसिद्ध है चंदू जी का गढ़ा और बोडीगामा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित, निम्नलिखित है यहाँ पे, ठीक है, ये निम्नलिखित है, ऐसे ही लिख दिया है क्या, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से यौगिक कौन सा है, इनमें से कौन सा यौगिक है ये आपको बताना है। बोले सर शक्कर है यौगिक, और तो कौन सा है? अच्छा चक्कर, शक्कर को लॉक कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर का सोनू गांव किस हेतु प्रसिद्ध है?
जैसलमेर का जो सोनू गांव है ना, ये क्यों प्रसिद्ध है? लाइम स्टोन के लिए, शीशे के लिए, जस्ते के लिए या फिर पवन ऊर्जा के लिए? दोस्तों यहाँ पे काफ़ी भाई बहनें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये लाइम स्टोन के लिए प्रसिद्ध है सोनू गांव। किसके लिए? सोनू गांव जो है लाइम स्टोन के, लाइम, लाइम स्टोन के लिए प्रसिद्ध है। वैसे इस जैसलमेर में पवन ऊर्जा का सर्वाधिक उत्पादन होता है। इसी जैसलमेर सर्व, जैसलमेर में सर्वाधिक प्राकृतिक गैस का उत्पादन भी होता है और इसी जैसलमेर सर्वाधिक पलाया झीलें भी पाई जाती है। सर्वाधिक आप बंजर भूमि भी कह सकते हैं, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला भी कह सकते हैं, सर्वाधिक रन क्षेत्र वाला भी कह सकते हैं। ठीक है, तो आप जितना भी कहो कम है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आनुवंशिक रोग है। आज साइंस के सीधे सीधे क्वेश्चन बन रहे हैं आपके लिए। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा उक्त सभी। क्या होगा? उक्त सभी को आप सभी लोग लॉक करेंगे। मतलब वर्णांधता, हीमोफीलिया और टर्नर सिंड्रोम, मतलब सभी के सभी आनुवंशिक रोग है। खस का उत्पादन करने वाले प्रमुख जिले कौन से? ये कभी कई बार आपने पढ़ा है इसको क्वेश्चन को, तो राइट आंसर आप सभी का क्या ही हो जाएगा जल्दी से बताइए। अलवर, भरतपुर, टोंक, सवाई माधोपुर, भरतपुर। हाँ सर यही होगा बी ऑप्शन, टोंक, सवाई माधोपुर, भरतपुर और कोटा। ठीक है, यहाँ पे ये सर्वाधिक इसका उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है कि भाई सबसे ऊंचा जो गुरुत्वीय बांध है ना वो कौन सा है? तो बोले सर ये सबसे ऊंचा जो गुरुत्वीय बांध है ना वो है सर भाखड़ा बांध। भाखड़ा बांध हो जाएगा, भाखड़ा बांध। ये भाखड़ा बांध जो है ना ये पंजाब में है और सतलज नदी पर बना हुआ है, सतलज नदी पर बना हुआ है वैसे ध्यान रखना। और ये जो हीराकुंड बांध है ना ये ओडिशा में बना हुआ है, ठीक है, ओडिशा में बना हुआ है, महानदी पर है, है ना। और टेहरी बांध, टेहरी बांध सर ये उत्तराखंड में बना हुआ है। कहाँ पे? उत्तराखंड में बना हुआ है। ठीक है, तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है सारे के सारे। और अगला क्वेश्चन आता है कवक जनित रोग कौन सा है? इनमें से जो कवक जनित रोग है ना वो कौन सा है? कैंडिडिआसिस, क्रिप्टोकोकोसिस, एथलेट फुट या सभी। देखिए कवक जनित जो रोग है ना ये सारे के सारे रोग जो ना कवक जनित है, कवक जनित है, ध्यान रखना। डी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा फिलहाल के लिए। और अगला क्वेश्चन है फाइलेरिया रोग का वाहक कौन सा मच्छर होता है? देखिए फाइलेरिया रोग का वाहक कौन सा मच्छर होता है, तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बी ऑप्शन, क्यूलेकस, क्यूलेक्स मच्छर हो जाएगा फाइलेरिया रोग का वाहक। ओके सर, अगला क्वेश्चन, चंदेरी का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? देखिए दोस्तों आपको काउंट भी करने में, आप शुरू में तो भूल ही गया कि आपने काउंट करेंगे या नहीं करेंगे पता नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से हूबहू पेपर है तो कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप काउंट करते ही होंगे। चंदेरी का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? चंदेरी का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? काउंट कर रहे हैं मतलब ये तो काउंट हो रही है, हो ही रहे हैं कि भाई 26 क्वेश्चन आ गए, मतलब आपको ये काउंट करना है कि भाई मेरे कितने सवाल सही हो रहे हैं, है ना। चंदेरी का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? तो राइट आंसर बाबर और मेदिनी राय के मध्य लड़ा गया था। इसमें सांगा ने मेदिनी राय का सहयोग दिया था, ठीक है। और ये युद्ध हुआ था 1528 में, ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? मतलब सीधा आप पूछा जा रहा है पिक्नोमीटर कहाँ पर काम आता है, है ना। तो यहाँ पे घनत्व को मापने के लिए पिक्नोमीटर का प्रयोग किया जाता है। पिक्नोमीटर मीन्स घनत्व। ओके सर, याद रखेंगे हम लोग, हाँ जी। अगला क्वेश्चन है, एनोमोमीटर क्या मापने के काम आता है? देखो यहाँ पे सभी का मतलब है ना ऐड करना, सभी प्रश्नों का ऐड, मतलब कि देखो साइंस के भी उतने ही क्वेश्चन ऐड करेंगे और rajasthan gk के भी उतने ही क्वेश्चन ऐड करेंगे और इंडिया जीके के ही उतने ही क्वेश्चन। साइंस के थोड़े से कम जरूर होंगे, लेकिन लगभग लगभग रेशियो जो है आपका 50-50 का ही रहने वाला है सभी का। एनोमोमीटर क्या मापने के काम आता है? बोले सर एनोमोमीटर पवन के वेग को मापने के काम आता है। यहाँ पे सर सी हो जाएगा। अच्छा अगला क्वेश्चन है, इनमें से असंगत क्या है? ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ हिसाब के ही। देखिए सबसे लंबा तट रेखा वाला राज्य हरियाणा, बिल्कुल गलत है, असंगत ही है, ये पहला ही असंगत है। सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का, बिल्कुल सही है ये, है ना। चिल्का झील कहाँ पे? बोले सर उड़ीसा में है। सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? बोले सर यमुना है, है ना, यमुना है, सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना है। और आ, ये जो है ना ये गंगा नदी की सहायक नदी है यमुना, ठीक है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी बोले सर गोदावरी, जैसे हम वृद्ध गंगा कहते हैं, दक्षिण भारत की सबसे लंबी, ये भी सही है। तो मतलब ये तीनों सही है, ये गलत है ए वाला है, क्योंकि ये जो राज्य है ना सबसे लंबी तटरेखा वाला ये गुजरात है। कितना आसान क्वेश्चन आप लोगों को पूछा है, है ना। राज्य के किसान और व्यापारियों को फल एवं सब्जी के वैश्विक व्यापार में सक्षम बनाने हेतु टर्मिनल मार्केट कहाँ स्थापित किया गया है, ये आप लोगों को बताना है। ढूंढ जयपुर में, फतेहपुर सीकर में, मुहाना जयपुर में, चीपा बड़ौद बारा में। बोले सर ये मुहाना में किया गया और मुहाना हमारे जयपुर में है। राइट आंसर आप सभी का फिलहाल के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, भारत पाकिस्तान के बीच दूसरा युद्ध कब हुआ था? भारत पाक के बीच में दूसरा युद्ध कब हुआ था? 1965 में, उन्नीस सौ सड़सठ में, 1971 में, 1980 में। भारत पाकिस्तान के बीच में दूसरा युद्ध 1971 में हुआ था। सी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। मतलब कि इस युद्ध का जो प्रभाव बना था कि भाई इस युद्ध के बाद क्या प्रभाव हुआ, क्या प्रभाव पड़ा, तो बांग्लादेश अलग हुआ, बांग्लादेश का उदय हुआ, ये आप सभी जानते हैं। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे देते हैं, रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है, ये आप लोगों को बताना है। जो रॉकेट की गति होती है उसके ऊपर कौन सा सिद्धांत लागू होता है, सिद्धांत लागू होता है, तो संवेग का संरक्षण हो जाएगा। राइट आंसर आपका ए ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? मतलब पारिस्थितिकी जो विज्ञान केंद्र है ना, ये कहाँ पर स्थित है? बोले सर नई दिल्ली में। नहीं गलत, बेंगलुरु में सर। अच्छा बेंगलुरु को लॉक कर दो, बी ऑप्शन बिल्कुल आसान इंपॉर्टेंट है। 1909 में इसकी स्थापना करी थी, बेंगलुरु कर्नाटका, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ जाता है, वह तिलहनी फसल जो रबी, खरीफ एवं जायद तीनों फसलों में प्राप्त की जा सकती है। वह तिलहनी फसल जो रबी, खरीफ और जायद तीनों फसलों में प्राप्त की जा सकती है, मतलब वो कहते हैं ना बारह मास, बारह मासा, ठीक है, बारह मासा ये होता रहता है, तो वो हो जाएगा आपका सूरजमुखी, राइट आंसर बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, हालांकि ये तीनों तिलहनी फसलें, तारामीरा से भी तेल निकाला जा सकता है, सूरजमुखी से भी और सोयाबीन से भी। द्वितीय बुद्ध किसे कहा जाता है दोस्तों, ये बताइए, द्वितीय बुद्ध किन्हें कहा गया है? पद्मसंभव, मैत्रेय, अवलोकितेश्वर या अश्वघोष? बोले सर पद्मसंभव को कहा गया है द्वितीय बुद्ध, राइट आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। ये भारत के साधु पुरुष हुए थे 8वीं सदी में, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। मतलब इन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया था, कहाँ पे? भूटान और तिब्बत वगैरह में भी किया था भारत के साथ साथ। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल टाइगर रिजर्व वाले राज्यों की संख्या कितनी है? मतलब कि यहाँ पे भारत में कुल टाइगर रिजर्व वाले राज्यों की संख्या आपसे पूछा है, है ना, तो मतलब कुल कितने राज्यों में टाइगर रिजर्व है? और ये भी आपको ध्यान होना चाहिए कि 18 है। वैसे ये भी आपको ध्यान होना चाहिए अपने राजस्थान में कितने हैं। बोले सर राजस्थान में 4 टाइगर रिजर्व हो गए हैं, नया बूंदी वाला रामगढ़ बनाए, ठीक है। और एक चीज़ और क्लियर कर लो आप लोग, विश्व का, विश्व का सबसे बड़ा जो टाइगर रिजर्व है ना वो हुंगाग, हुंकाग वैली में है, जो म्यांमार में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जापानी कला इकेबाना किससे संबंधित है? जापानी कला जो है आ, उसका नाम है इकेबाना, ये किससे संबंधित है? फूलों से सजावट की जाती है इसमें, या दीवार चित्रकला होती है, या मूर्तियाँ होती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। रियल आंसर, राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, फूलों की, फूलों से सजावट, ठीक है, बिल्कुल ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जल्दी से जवाब भी बनेगा कि भाई बीकानेर में स्थित मंदिर नहीं है, बीकानेर में स्थित मंदिर नहीं है। सांडेश्वर जैन मंदिर, सुरसानी देवी का जैन मंदिर, देखो सांडेश्वर भी है यहाँ पे, सुसानी देवी भी है, रसिक शिरोमणि भी है। विरात्रा माता का मंदिर अपने बाड़मेर जिले में दोस्तों, कहाँ पे? बाड़मेर के चौहटन में है। एक साइड में धोरा और एक साइड में पर्वत, दोनों के बीच में विहंगम दृश्य है यहाँ का, ठीक है। तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। राजस्थान का विसरासर गांव किस लिए प्रसिद्ध है? आप लोग इसका आंसर दीजिए जल्दी से। और ये गांव जो है ना, ये विसरासर, ये बीकानेर में है दोस्तों। देखिए बीकानेर में है ये विसरासर गांव, और एक जो बीदासर गांव है वो तांबे के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है बीकानेर का विसरासर गांव। और अगला क्वेश्चन देखो, प्रथम बायोमास आधारित बिजली घर कौन से गांव में है? पहला बायोमास आधारित बिजली घर जो है ना, बोले सर ये पदमपुर गांव में है। पदमपुर गांव जो है ना सर, ये गंगानगर में स्थित है, गंगानगर में स्थित है पदमपुर। और अगर पूछा जाए, क्या पूछा जाए बताओ जरा, बस इतना ही है, गंगानगर में स्थित है, प्रथम बायोमास है। और अगला क्वेश्चन है कि रॉयल बीमारी किस रोग को कहा जाता है? रॉयल बीमारी सबसे पहले ब्रिटेन की रानी को हुआ था ये रोग, इसीलिए इसको रॉयल बीमारी कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा हीमोफीलिया। हीमोफीलिया को रॉयल बीमारी कहा जाता है। राइट आंसर मतलब हीमोफीलिया किस में है? नंबर ए में है, बिल्कुल है सर। अगला क्वेश्चन है सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस का जन्म जो हुआ ना, ये कहाँ पर हुआ था? उड़ीसा, गुजरात, राजस्थान, बेंगलोर। इनका जन्म हुआ था हाँ अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है। और ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा उड़ीसा, उड़ीसा के कटक में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है कि सुनहरी क्रांति संबंधित है। देखिएगा सुनहरी क्रांति संबंधित है, किससे संबंधित? अंडा उत्पादन, फल उत्पादन, चमड़ा या आलू उत्पादन। देखिए अंडा उत्पादन से संबंधित गोल क्रांति है, या फिर आप कह सकते हैं गोल क्रांति का संबंध किससे? अंडा उत्पादन से। और यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा फल उत्पादन। सुनहरी क्रांति मतलब फल, फल उत्पादन को आप सुनहरी क्रांति कह लेंगे। चमड़ा उत्पादन को आप क्या कहेंगे? हाँ, खाकी क्रांति कह लेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। और अरे यार ये गोल क्रांति अपन आलू उत्पादन को कहेंगे गोल क्रांति, और अंडा उत्पादन को अपन कहने वाले हैं रजत क्रांति। दोस्तों ध्यान देना, रजत क्रांति कहेंगे अंडा उत्पादन को, फल उत्पादन को सुनहरी क्रांति, और चमड़ा उत्पादन को खाकी क्रांति, और आलू उत्पादन को गोल क्रांति। ओके सर, एक धरोहर गोद लो योजना देश में कब शुरू की गई थी? एक धरोहर गोद लो ये करी गई थी 25 अक्टूबर 2017 को, है ना। तो राइट आंसर आप सभी का ए ऑप्शन हो जाएगा। बिल्कुल आसान इजी सा क्वेश्चन। और अगला, नवलखा जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? बोले सर पाली में है। क्या बात कर रहे हो, पाली में है क्या? एकदम से आपका जवाब बी ऑप्शन लॉक। अगला क्वेश्चन है इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा का कौन सा वायरस सबसे घातक होता है? तो इसका वायरस ए है जो सबसे घातक होता है। सर ऑप्शन ए या वायरस ए? अरे कोई बा कोई भी मान लो, ऑप्शन भी ए ही है और वायरस भी इसका ए ही है। निम्नलिखित में से कौन सा चंबल परियोजना का अंग नहीं है? देखो साहब, गांधी सागर बांध चंबल परियोजना पर है, राणा सागर चंबल परियोजना पर है, कोटा भी चंबल परियोजना पर है, और आ, वो है ना ये रिहंद वाला, ये रिहंद वाला जो है ये यहाँ पर नहीं है, ये रिहंद झील पर है, रिहंद बांध, ठीक है, तो ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन, आज़ादी के समय कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बने थे? आज़ादी के समय कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बने थे? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सी ऑप्शन, आचार्य, आचार्य जेबी कृपलानी। आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष, आज़ादी मतलब उन्नीस सौ छियालीस में ये गठित हुई थी, ये अधिवेशन गठन, अधिवेशन का गठन हुआ था, मेरठ में हुआ था ये। पान के खेत को क्या कहा जाता है ये आप लोग बताएंगे। पान के खेत को सर बजेड़ा कहा जाता है। अच्छा, बजेड़ा कहा जाता है क्या? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। और लास्ट क्वेश्चन आपका ये रहेगा, सागड़ी प्रथा का अर्थ क्या है? देखिए दोस्तों, सागड़ी प्रथा का अर्थ जो है ना वो क्या है, घुड़सवार, हाँ, पटवारी, कृषक या बंधुआ मजदूर। सागड़ी प्रथा का अर्थ होता है बंधुआ मजदूर, ठीक है, राइट आंसर। ये बंधुआ मजदूर मतलब ज़्यादातर बूंदी में हुआ करता था उस समय, लेकिन उस समय उस पर रोक लगा दी गई थी। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है और कमेंट सेक्शन भर ही देना है आज, ठीक है ना। और दोस्तों देखिए, आपको जितनी भी जानकारी है वो भर देनी है आपको। अच्छा देखिएगा, rajasthan classes, rajasthan classes dot in, ये अपनी RAJASTHAN CLASSES की वेबसाइट है। यहाँ पर आपको खूब सारा मटेरियल मिल जाएगा वनपाल वनरक्षक से संबंधित, कांस्टेबल से संबंधित, पीटीटी, बीएसटीसी सभी के लिए। और हाँ, ये अपनी ये जो क्लास है ना ये कंटिन्यू होती है, रात को नौ बजे भी ये क्लास होती है। आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर मैसेज डालिए या फिर व्हाट्सएप पर। आ, तो टेलीग्राम का लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से भी आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और व्हाट्सएप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आज का जो क्वेश्चन है, किस दिन को शहीद दिवस घोषित किया गया है, इसका जवाब आपको देना है कमेंट सेक्शन में। कमेंट सेक्शन जैसा कि मैंने आपको बताया ये आपको भर ही देना है, फॉर you, ये क्वेश्चन आपके लिए है। अब मैं आज ज़्यादा क्या ही कहूँ, ये सारा का सारा मसला जो है ना आप ही को लिखना है, ठीक है ना। और अब मैं व्याख्या भी नहीं कर सकता क्योंकि क्वेश्चन दे दिया है, अब आपको ही व्याख्या करनी है इसकी, ठीक है। तो आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर पहली बार हो RAJASTHAN CLASSES पर तो सब्सक्राइब करके बेल प्रेस दबाना ना भूलें। धन्यवाद। और हाँ, लाइक, लाइक भी कर दीजिए।